और चली सिधर ली चलते हैं आपको बंगाल जो हाँ पर दुर्गा पूजा की शुवात करें प्यम मोदी आस्ते पेरे आज आमी नीजी के धन्यों माने करीशे पस्चिम बंगाल के मेरे भाई और बहनों आज भक्ती की शक्ती ऐसी है कि ऐसा लग रहा है जैसे मैं दिल्ली में नहीं लेकिन आज मैं बंगाल में आपके बीच उपस्ती था बंगाल के मादुर्गा के भक्तों ने मेरे स्वजनों ने मुझे बुलाया है मुझे इस्वा अवसर से जुड़ने का बहुत बढ़ा सोभागी मिला है जब आस्था अप्रमपार हो मादुर्गा का अशिरवाद हो तो स्थान, स्थिती, परिस्थिती से आगे बढ़कर पूरा देश ही एक प्रकार से बंगाल मय हो जाता है ऐसी कोई जगह नहीं जहां इन दिनों गराम बांगला और शोर बांगला के रंग और मादुर्गा के नवरुप की जलक न दिखाई देती हो दुर्गा प्रजा का पर्व भारत की एकता का पर्व भी है भारत की पूर्णता का भी पर्व है बंगाल की दुर्गा पुजा भारत की स्पूर्णता को एक नई चमक देती है नए रंग देती है नए स्रंगार देती है ये बंगाल की जागुरुत चेत्रा का, बंगाल की अध्यत्मिक्ता का, बंगाल की अधिहासिक्ता का प्रभाव है पवित्र सस्थी के इस पुन्य अवसर पर मैं बंगाल की पवित्र पुन्य भूमी आज आधर पुर्वक नमन करता हूँ बंगाल की भूमी से निकले महाल व्यक्तित्वों ने जब जैसी आवशक्ता पड़ी सस्त्र और सास्त्र से त्याग और तपस्या से माँ भारती की सेवा की है बंगाल की माटी को अपने माथे से लगा कर जिनोने पूरी मानवता को दिशा दिखाई उनसी नामप्रश्ण परमाउस स्वामी विवेखानन चैतन्य महाप्रभू स्री अर्विंदो बाबा लोकनात स्री ठाकुर अनुकुल चंद्र मा आननमै ऐसे अंगिनत अंगिनत रुशी परमपरा के वहानुभावों को मारशियों को तपस्वियों को आज मैं आदर पूवक नमन करता हूँ जिनोने बंगाली नहीं पूरे देश के समस्कारों को घड़ा उन गुरुदेव रविंदराजी टगोर बंकिम चंद्रजी चट्वपध्याई शरत चंद्रजी चट्वपध्याई को भी मैं आदर पूवक प्रणाम करता हूँ जिनोने भारतिय समाज को नई राह दिखाई नई चेतना जगाई उन इश्वर चंद्रविद्यासागर राजा राम महुनराय गुर्चंद्र ठाकोर हरिचन ठाकोर पंचानन भर्मा का नाम लेते हुए ही एक नई चेतना जगती है आज अवसर है उन सब के सामने ससिष जुकाने का जिनोंने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन को जीवन्त किया नई उर्जा से भर दिया ऐसे नेताजी सुभास्चंद्र भोष शामा प्रुषाद मुखर जी शहीत खुदराम भोष शहीत प्रफुल चाकी माश्टर दा सुर्यसें बागा जतीन को हम सब आज नमन करते हैं जिनोंने माभारत की सेवा में अपना जीवन लगा दिया हैसी माशारदा मातंगिनी हाजरा रानी राश्मनी पृतिलता वादेदार सरला देवी चौदरानी कामिने राय को आज प्रणाम करने का एपल है जिनोंने विज्ञान के खेत्र में भारत का भारत का परचम पूरी दुनिया में लहराया ऐसे जगदिश्चंद्र बोस सत्तेंद्रनाद बोस आचारिय प्रभुल चंद्र राय आज जब विज्ञान का यूग उनको हर पल याद करता है मैं भी आज उन महानुभावों को नमन करता हूँ आज के भारत को घणने में समारने में बंगाल का इतना बड़ा योगदान है इतने सारे नाम है कि शाम हो जाएगी लेकिन नाम खत्म नहीं होंगे कला संगीत जगत की ही बात करे तो काजी नजरुल इसलाम, सत्यजीत रे, रुत्विक गटक, मरनाल सेन, सुचित्रा सेन, उत्तम कुमार कितने ही नाम है जिनोंने पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन किया है वैसे बहुत से लोगों को ये भी पता नहीं होगा कि दुरगा स्वरूप मा भारती की जो तश्वीर आज करोडों भारतीों के दिल में बसी है वो तस्वीर भी सबसे पहले बंगाल में अबनिंद्रनाथ टेगोर जी ने बनाई थी बंगाल के लोगों में एक ऐसी आत्मशक्ती है जिसके कारण वे हर छेत्र में आगे बढ़कर उपलिप्दिया पाते है बंगाल के लोगों ने देश को प्रगती के मार्क पर आगे बढ़ाया है आज भी बढ़ा रहे हैं और ये मेरा विश्वास है कि बविश में भी बंगाल के लोग देश का गौरव इसी तरह बढ़ाते रहेंगे अभी इस कारके में उपस्तित आप सब भी बंगाल के विकास में अपना योगदान दे रहे हैं आज के पावन दिन मैं सभी का स्मरन करता हूं अथा सक्तियों से भर्यू ही बंगाल की जनता को मैं आदरपुरवक नमन करता हूं साथियों इस बार हम सभी कोरोना के संकट के बीच दुरगा पुजा मना रहे हैं मा दुरगा के भक्त पन्नालों के आयोजतों सब ने इस बार अध्व्यूत सैयम दिखाया है संक्या पर भले असर पड़ा हो लेकिन बव्यता वही है दिव्यता वही है आयोजन भले ही सिमित है लेकिन उत्सव का रंग उल्लास आनन असमीत है यही तो बंगाल की पहचान है यही तो बंगाल की चेतना है यही तो असली बंगाल है हाँ मेरा आपसे यह आगरत जरूर है कि मा दुर्गा के पूजा के साथ ही आप दोगज की दुरी मास्क पहनने और अन्य नियमों का पालन भी पूरी निष्ठा से करेंगे साथियों बंगाल में उमा एलो घरे की सनातन परंपरा रही है दुर्गा पुजा के पारम में बोधन समारों में मा का पारंपारिक आहवान भी इसी परंपरा का विधान है यहाँ दुर्गा को अपनी बेटी भी मानते है बेटी के तरह घर में उनका स्वागत करते है यह दर्शन इस्वरिय सत्ता से हमारा संतान और मा का यह रिष्टा यही हमारे आध्धात्मिक और सामाजिक चिंतन का मुल्भुत आधार है इसलिए हमें सभी बेटियों को दुर्गा की तरह सम्मान करने की सिख दी जाती है नवरात्र में उनकी पूजा की जाती है और मा दुर्गा की पूजा तो साक्षात शक्ति की साधना है हमारी मा दुर्गा दारिद्य दूख भयर हारी नहीं कही जाती है दुर्गती नाशे नहीं कही जाती है अर्थात वो दुखों को दरिद्रता को दुर्गती को दूर करती है इसलिए दुर्गा पूजा तभी पूरी होती है जब हम किसी के दुख को दूर करते हैं किसी गरीब की मदद करते हैं साथियों महिसा सुर का वद करने के लिए माता का एक आउशी परियाप्त था लेकिन इस कार्य के लिए सभी दैविय शक्तियों को संगडित हो गई थी वैसे ही नारी शक्ति हमेशा हमेशा से भी सभी चुनोतियों को परास करने की ताकत रखती है ऐसे में ये सभी का दाइत्व है कि संगडित रुप से सभी उनके साथ खड़े हो भारतिय जनता पार्टी के विचार यही है संसकार यही है और संकल्प भी यही है इसलिए देश में आज महिलाओं के ससक्ति करण का भी अभियान तेज गती से जारी है चाहे जन दन योजना के तहट बाइस करोर महिलाओं के बैंक खाते खोलना हो या फिर मुद्रा योजना के तहट करोरों महिलाओं को आसान रुण देना चाहे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान हो या फिर तीन तलाग के खिलाप कानून चाहे गरबावस्ता के दोरान मुक्त चेकप की सुविदा हो या फिर पोशन अभियान चाहे स्वच्च भारत के तहट घरों में सवचाले का निर्मान हो या फिर रसोई में धुएं से आजहादी चाहे नाइट सिप में काम करने के अधिकार हो या फिर मेटनिटी लीव को बारा हपते से बढ़ा कर 26 हपते करना चाहे गहरी खदानों में भी काम करने की स्विकृती हो या फिर सेना में पर्मेनेंट कमिशन देश की नारी शक्ति को ससक्त करने के लिए निरंतर काम किया जा रहा है महलाओ की सुरक्षा को लेकर भी सरकार सजग है रेप की सजा से जुड़े कानूनों को बहुत सक्त किया गया है दुराचार करने वालों को मृत्युदंड तक का प्रावधान हुआ है भारत ने जो नया संकल पर लिया है आत्म निर्भर भारत के जिन अबियान पर हम निकले हैं उसमें भी नारी शक्ति की बहुत बड़ी भूमी का है साथियों मैं बोले नात की नगरी काशी का साउंसद हूँ काशी में मा दुर्गा माता अनपूरा गरुप में मिराती है मा के रुप में दुर्गाजी को हमेशा ये चिंता भी रहती कि उनकी कोई संतान भूख ही न रहे कोई गरीब न रहे बांगला में कहते हैं आमार संतान जैनो ठाके दूदे भाते मा दुर्गा का ये आशिरवात कभी पूरा होगा जब हमारा किसाम आत्म निर्भर बने हमारा स्रमिक आत्म निर्भर बने हमारा देश आत्म निर्भर भारत के इसी संकल्ब से हमें सोना और बांगला के संकल्ब को पूरा करना है हमें याद रखना है ये बंगाल की ही पवित्र धर्ती थी जिसने मायर देवा मोटा का पोड माथाई तुले नेरे भाई का गीत दिया था यह बंगाल की ही धर्ती थी जिसने आजादी के आंदोनन में स्वदेशी को एक संकल्ब बनाने का काम किया था बंगाल की ही धरती से गुरुदेव रमिद्रन टैगोर और मंकिम चंद्र चेतर जी ने आप मंदिर बर किसान और आप मंदिर बर जीवन का संदेश दिया था गुरुदेव ने लिखा था बांगलार माटी, बांगलार जौल, बांगलार बायू, बांगलार फॉल, उन्य होग, उन्य होग, उन्य होग हे भोगवार्थ। इसलिए 21 सदी में आत्म निर्वर भारप का ये नया संकल भी बंगल की धर्ती से ही मजबूत होगा। हमाने बंगल के गौरव को, बंगल के उद्यम और बंगल के उद्योग को, यहां की समुरुद्धी और संपनता को नई उचाईयों पर पहुँचाना है। साथियों, बंगल के तेज विकास के लिए, बंगल के लोगों को मुल्भुत सुविदाय पहुचाने के लिए, निरंतर काम हो रहा है। प्रदान मंत्री आवास योजना के तहट, बंगल में करीब करीब, तीस लाख गरीबों के लिए, घर बनाए जा चुके हैं। उजवला योजना के तहट, करीब करीब नबे लाख गरीब महिलाओं को मुक्त गैस कनेक्शन दिये गए हैं। प्रदान मंत्री जनदन योजना के जरिये, बंगल के लगबग चार करोर गरीबों के बैंक खाते खोले गए हैं। इतना ही नहीं जल जीवन मिशन योजना के जरिये बंगाल के लगबग चार लाग गरों में पाइप से साफ पानी पहुचाना का काम हुआ है बंगाल के इंफास्ट्रेक्टर के लिए कनेक्टिविटी सुधाने के लिए भी लगातार काम हो रहा है कोलकाता में इस्ट वेस्ट मेट्रो कोरिडोर परियोजना के लिए भी साड़े आठ हजार करोड रुपे मंजूर किये गए है नेपाल, भारत और बंगला देश के बीच संपर्क बढ़ाने के लिए सैंकडो करोड रुपे की लागत से सड़क परियोजना पर कारिया चल रहा है नेश्टनल हाइवेज हो, वाटर वेज हो, या फिर गाउग गाउग तक ब्राओड बेंड कनेक्टिविटी हमारी कोशिज है कि बंगाल के आम जन के जीवन से मुष्टिले कम हो, उनका जीवन आसान बने साथियों, भाजपा की केंद्र सरकार ने पुर्वदय का मंत्र अपनाया है जहां सूर्योदय हम देखते हैं पहला, उसी दिशा का पुर्वदय पुर्वी भारत के विकास के लिए निरंतर फैंसले लिए है पुर्वदय के इस मिशन में पस्चिम मंगाल को महत्पपूर भूमी का निभानी है मुझे बरोसा है कि पुर्वदय का केंद्र बनकर पस्चिम मंगाल जल्द ही एक नई दिशा की तरफ बढ़ेगा हमारे सास्त्रों में कहा गया है या देवी सर्व भूतेशू सक्ति रुपेर संस्तिता हर्थात हर जन में मादुर्गाही शक्ति रुप से सीत है हमें इसी भावना से पूरी ताकत से काम करना है जन जन तक पहुँचना है हमारे सास्त्रों का कथान है या देवी सर्व भूतेशू सक्ति रुपेर संस्तिता हर्थात मादुर्गाही जन जन में शान्ति रुप से स्थीत है इसलिए हमें शान्ति प्रेम भाई चारे की भावना से देश की एकता के लिए काम करना है हमारे सास्त्रों का मंत्र है या देवी सर्व भूतेशू दयार रुपेर संस्तिता अर्थात मादुर्गा सभी प्राणियों में दया के रुप में विराज दी है इसलिए हमें हिंसा के खिलाब अहिंसा से जीत हासिल करनी है हमारी भावना है कि या देवी सर्व भूतेशू लक्ष्मी रुपेर संस्तिता यानि कि मादुर्गा ही सभी के साथ लक्ष्मी रुप में रहती है इसलिए हमें सब के सुक के लिए सब के विकास के लिए काम करना है हमें सब का साथ सब का विकास सब का विश्वास इस मंत्र को लेकर आगे बढ़ना है मुझे पूरा भरोसा है कि आप सबका ये तप, ये त्याग, ये साधना जल्द ही फली भूत होंगे परिशे से मा दुर्गाओ, मा कालीर काछे प्रार्थना कोरी, जेनो प्रती बहुचोर आमरा एई भावे मा ए सेबाओ पुजो कोरे जेते पारी मा देशे रो जातीर उन्नती कल पे आमा देर आशिरवाद कोरूं, एई कामना कोरूं वैसे बंगला भाषा में इतनी मिठास है, मुझे मालूम है कि उचारण में कुछ नो कुछ कमी रही जाती है लेकिन फूर भी बंगला बोलने के मोह से मैं खुद को रोक नहीं पाया हूँ तुर्टियों के लिए छमा के साथ ही मैं मा दुरगा के इस पवित्र पावन नवरात्री के पर्वपर सर जुका कर पणाम करते हुए पुरे राश के कल्यान के लिए आप सब के साथ प्राशना में जूडने का गर्वान उभव करते हुए मैं मेरी वानी को विराम देता हूँ एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत शुप कामना है जै मा दुर्गा जै मा काली प्रदानमंत्री मोधी का संबोधन आप सभी ने सुना जो सरके से उन्हें व्याख्या की मा दुर्गा के महत्रों को बताया वहीं बंगाल में हैं इस वक्त और संबोधन दिया साथ ही सभी धर्मों के जो आदर्श हैं उनका भी उन्होंने जिक्र किया और दुर्गा पूजा की शुरुवात यहां से प्रधानमंतरी मोदी ने उन्हें संबोधन के माध्यम से की पूर्जोर सुबेच्छा से माधुर्गा का आशिरवादी यह उन्होंने अपने संबोधन के दौरान पात कही थी पूर्वी भारत के विकास के लिए भी फैसले लिए गए उन्होंने इसका भी जिक्र किया पूर्वोदय के लिए बंगाल को एहम भूमी का निभानी है प्रधानमंतरी मोदी ने कहा महापुश्रो को नमन किया पूजा की भविता के बारे में भी बताया